अगर आप एक मोबाइल यूज़र हैं तो WhatsApp तो यूज़ करना आपको पता ही होगा। अगर WhatsApp आप यूज़ करते हैं तो उस पर काफ़ी कुछ ऐसे मैसेज हो जाते हैं जो आप किसी को नहीं दिखाना चाहते हैं। उसके लिए आप क्या करते हैं, आप एक थर्ड पार्टी ऐप को डाउनलोड करते हैं जिसके ज़रिए आप अपने WhatsApp को lock करते हैं। ये lock करने का फीचर्स मैं आपको बिना कोई थर्ड पार्टी ऐप के इस video में बताऊंगा, तो video को पूरा देखिए और video पसंद आए तो SCRIBE ज़रूर करके comment में बताइए कि आपको कौन सा पार्ट video में पसंद आ रहा है और ऐप के बारे में ज़रूर बताइएगा किस आप थर्ड पार्टी ऐप से आप अपना WhatsApp को lock करते हैं। तो बिना कोई देरी के इस video को ज़्यादा लंबी करे बिना इस video में आगे आपको बताते हैं कि WhatsApp पे कैसे lock लगाया जाता है। ये एक फिंगरप्रिंट lock है, ना ही कोई पैटर्न lock है, ना ही आपका कोई आ, नंबर वाला lock है। ये सिंपल से आपके फिंगरप्रिंट्स पे रहेगा। अगर आपका फ़ोन फिंगरप्रिंट्स वाला नहीं है तो उस पर ज़रूर आप पैटर्न डाल सकते हैं, उसके लिए फीचर्स अलग रहेगा। WhatsApp ने अवेलेबल करा के रखे हैं, अपना खुद का एक lock स्क्रीन बना के रखा है, उसको आप एनेबल करके सिंपली अपने WhatsApp को lock कर सकते हैं। तो आगे video में चलते हैं और देखते हैं कैसे आप, आप अपने WhatsApp को lock कर सकते हैं। ये है मेरे फ्रेंड का मोबाइल। फ़िलहाल मैं जिस मोबाइल से शूट कर रहा हूँ वो मेरा है और ये मेरे फ्रेंड का है। यहाँ पे भी देख रहे हैं आप फेस अनलॉक lock वाला सिस्टम है। अगर मैं अपना फेस दिखाऊंगा तो ये अनलॉक नहीं होगा, सिंपली यहाँ पे पासवर्ड डालना पड़ेगा। ये मैंने अनलॉक कर दिया। अभी ये WhatsApp आपका खुला हुआ दिख रहा है आपको, WhatsApp का ऊपर फीचर्स WhatsApp लिखा ही है, तो अब इससे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ कि ये WhatsApp है कि क्या है। आपको WhatsApp में कहाँ पे वो फीचर्स मिलेगा जहाँ से आप अपना WhatsApp को lock कर सकते हैं, स्क्रीन lock कर सकते हैं किसी को मैसेज दिखाए बिना। मतलब आप हाइड करना चाहते हैं मैसेज तो कोई application की आपको ज़रूरत नहीं है, आप सिंपली यहाँ से कर सकते हैं फीचर। ये आपका सेटिंग ऑप्शन पे जाएंगे, हिंदी लैंग्वेज इन्होंने सेलेक्ट किया इसलिए यहाँ पे हिंदी पे इंटरफेस दिख रहा है, बाकी आपके में इंग्लिश में लिखा होगा या जो आपने लैंग्वेज सेलेक्ट की होगी उस पर लिखा होगा। सेटिंग ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको, सेटिंग ऑप्शन से नीचे आ जाना है। यहाँ पे यहाँ पे आपका दिखेगा नाम और बाकी आपके डिटेल्स दिखेंगे। यहाँ अकाउंट पे ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको और प्राइवेसी सबसे ऊपर वाले ऑप्शन प्राइवेसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जो पेज ओपन होगा उसमें सबसे नीचे जाएंगे तो सबसे नीचे आपका सिस्टम सेटिंग में जाएंगे, ये प्राइवेसी में जाएंगे तो ये फिंगरप्रिंट lock करके ये ऑप्शन होगा, ऑन नहीं है इसमें बता रहा है। अगर मैं इसको इनेबल करूंगा तो ये इनके उनके फिंगरप्रिंट से जिनका ये डिवाइस है उनके ही फिंगरप्रिंट से ये lock ऑन होगा या ऑफ होगा। अगर इन्होंने ये lock को ऑन कर दिया तो मैं इनका WhatsApp कभी भी ओपन करूंगा तो कुछ इस तरह इंटरफेस आएगा और वो जब तक अपनी फिंगर को वहां पे नहीं लगाएंगे फिंगरप्रिंट सेंसर पे तब तक वो lock ओपन नहीं होगा और मैं मैसेज नहीं देख पाऊंगा। तो ये फीचर्स तो इसमें कमाल का दिया गया है, लेकिन ये फीचर्स में एक कमी है, WhatsApp वालों की एक कमी है कि अगर आपका मोबाइल मान लीजिए किसी ने हैक करने के लिए आपका मोबाइल आपसे लेके सिंपली सिस्टम में लॉगिन कर लेगा, कि आपको पता भी ना चले और आपके सिस्टम से लॉगिन कर ले। तो आप अपना चेक कर सकते हैं कि आपका WhatsApp कहीं हैक तो नहीं है। यहाँ पे आप लिंक किए गए डिवाइस, अगर कोई डिवाइस में लॉगिंग हो तो यहाँ पे उसका डिटेल दिखेगा कि इस ब्राउज़र पे लॉगिंग है, इस मोबाइल पे लॉगिंग है या कहीं पे लॉगिंग है। सिंपली आपको वहाँ पे लॉग आउट या बंद करने का ऑप्शन रहेगा, आप वहाँ पे टाइप करेंगे और वहाँ से वो सिस्टम से हट जाएगा। अगर उस सिस्टम में या, या फिर मोबाइल पे लॉगिंग रहेगा तो आपका WhatsApp का मैसेज, चाहे आपने WhatsApp पे lock लगा के रखा हो या कुछ भी करके रखा हो, वो उसके मोबाइल पे शो होगा। तो ये एक घाटे वाली बात है WhatsApp के ज़रिए। इस फीचर्स को भी उनको सुधारना चाहिए कि अगर वो कोई भी अपना मोबाइल पे या किसी और डिवाइस पे अपना WhatsApp को चलाने की कोशिश करे तो उसको कोई भी एक्सेस ना मिले जब तक मेरा फिंगरप्रिंट ना हो लग पाए। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो comment बॉक्स में ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब ज़रूर करिए अगर आप चैनल पे नए हो तो। और comment बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो क्या चाहिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा अगली वीडियो वही बनाने की जिसके ज़्यादा comment होंगे। और बाकी तब तक के लिए अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। आपको कोई भी अगर जानकारी चाहिए तो आप comment बॉक्स में मुझे लिख के पूछ सकते हैं, मैं आपको पूरी जानकारी देने की अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा और आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो बनाते रहूँगा। तो मिलेंगे तब तक अगले वीडियो में। नमस्कार।